सरकार द्वारा बच्चों के विकास के लिए कौशल विकास भत्ता जैसी योजनाय चलाए गई है ताकि बच्चे कंप्यूटर के इस युग में चुनौतियों का सामना करते हुए सब रोजगार के पथ पर अग्रसर हो सके यह बाद गुवारमी के शिवम इंसिट्यूट औफ वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर द्वारा प्रमान पत्र वित्रन समवरो में बतौर मुख्यतिती पहुंचे जिला रोजगार अधिकारी राजेश महता ने कही उन्होंने कहा कि आज साइबी टीमो के लिया कुमार में में नाइड़ को लेवल के पास आउट बच्चों के लिए डिप्लोमा वतरन समारों का योजनी किया लिए जिसमें जिला रोजगार अधिकारी श्री राजेश महता जी ने सिर्कत के उनके साथ जिला रोजगार समयवयक सिर्भुपेश अलमा जी भी साथ जिला रोजगार अधिकारी श्री राजेश महता जी ने परदेश सरकारवारा चलाई जा रही कॉसल विकास योजना और विरोजगारी भत्ता से संबंधित जो यूजना है उसकी विस्त्रित जानकारी बच्चों को पुर्दान करें। इसके साथ रोजगार समयवैक श्री भुपेश अन्माजी ने बच्चों को निजीवा सरकारी क्षेतर में इंटर्व्यू में समलित होने के लिए कुछ टिप्स दिये जिनकी उन तयारी से वो इंटर्व्यू में अच्छा प्रफॉर्म कर सकें। SIVT के जिन बच्चों ने जनवरी 2023 में नाइलेट ओ लेवल का जो एक्जाम दिया था उसमें लगभग 87% बच्चे जो हैं वो पास हुए है। इस परिक्षा परिणाम के लिए सभी बच्चे और इनके शिक्षत जो हैं वो बदाई के पात्तर हैं। SIVT का मुख्य उदेशया बच्चों को गुनात्मिक सिक्षा के साथ साथ रोजगार पुर्दान करना भी है। प्रती ताके सिया वच्चे और ये साथ के साथ जो हैistक ये ये साथ लेख। बिलासपूर से आपका फैसला के लिए विजे कुमार की रिपोर्ट